हेलो दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर अनुराग और आज हम बात करेंगे डिप्रेसेंट के स्वास्थ्य जीवन पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव के बारे में। अक्सर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड के अवसादक के रूप में संदर्भित है। ये दवाएँ मस्तिष्क कार्य को धीमा करती हैं। इसमें शांतिदायक, जिसको हम सेडेटिव बोलते हैं, जिन्हें किसी को शांत और नींद लाने के लिए प्रयोग किया जाता है, और ट्रैंकुलाइजर्स, जिसको हम शांतक बोलते हैं, तनाव या चिंता को कम करने के लिए किया जाता है। इन दवाओं को कभी-कभी डाउनर्स कहा जाता है। ये विभिन्न रंगों की गोलियाँ और कैप्सूल या तरल रूप में होती हैं। इसमें कुछ दवाएँ जैसे ज़ाइप्रेक्सा, सेरोक्वेल और हेल्डॉल मेजर ट्रैंकुलाइजर और एंटीसाइकोटिक्स के रूप में जानी जाती हैं, क्योंकि इन्हें मानसिक रूप से लक्षणों को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे जेनेक्स, क्लोनोपिन, हेल्सियन, लिब्रियम जैसी डिप्रेसेंट को अक्सर बेंजोस कहा जाता है और अन्य डिप्रेसेंट जैसे एमेटाल, नेम्ब्यूटॉल, सैकनॉल, बारबुचरेट की कैटेगरीज में आते हैं। ये दवाएँ शांति देने और नींद की गोलियों के रूप में उपयोग की जाती हैं। इनको भारत में शेड्यूल एक्स साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस या साइकोलॉजिकल मेडिसिन्स की कैटेगरी में रखा गया है। कुछ प्रसिद्ध ब्रांड और स्ट्रीट नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि Xanax, Valium, Halcion, Librium, Ativan, Klonopin, Amytal, Nembutal, Seconal, phenobarbitone, Barbus, candy, downers, Phennies, rats, redbirds, sleeping pills, tweez, trunks, yellows, yellow jackets. तो ये सब इसके स्ट्रीट नेम है। यदि देखा जाए तो यदि इन दवाइयों का सेवन करते हैं तो बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट होते हैं जो कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म हो सकते हैं। तो फ़िलहाल हम लघुकालिक प्रतिकूल प्रभाव मतलब शॉर्ट टर्म एडवर्स इफेक्ट के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जो जैसे ही हम खाते हैं तो वैसे ही मस्तिष्क कार्य को धीमा करना, मस्तिष्क का कार्य धीमा हो जाता है, धीमी धड़कन और साँसें धीमी हो सकती हैं, ब्लड प्रेशर निम्न हो सकता है, कम हो सकता है, ध्यान केंद्रित करने में दिक्कत हो सकती है, कमजोरी हो सकती है, भ्रम महसूस हो सकता है, थकान हो सकती है, चक्कर आ सकते हैं, बोलने में अटकनापन हो सकता है, बुखार आ सकता है, सुस्तता महसूस हो सकती है, दृढ़ दृश्य असंतुलन हो सकता है, आँखों में बड़ापन महसूस हो सकता है, समयवन की समयवन की कमी हो सकती है, अवसाद हो सकता है, पेशाब करने में कठिनाई या असमर्थता हो सकती है और व्यसन, लत लग सकती है। अधिक मात्रा में दवा का उपयोग स्मृति, निर्णय और समन्वय को प्रभावित कर सकता है, चिड़चिड़ापन, आत्महत्या जैसे विचार आ सकते हैं। कुछ लोगों में उत्तेजना और आक्रोश भी देखा गया है। सेडेटिव्स, इसका उपयोग विशेषकर शराब के साथ लेते हैं, जिसके कारण शराब के साथ इसका कॉन्ट्री कॉन्ट्राइंडिकेशन होता है। सांस और दिल की धड़कनों को धीमा कर सकता है, जिसके कारण मौत भी हो सकती है। अब हम देखेंगे डिप्रेसेंट की लॉन्ग टर्म एडवर्स इफेक्ट, जिसको हम दीर्घकालीन प्रतिकूल प्रभाव बोलते हैं, उसके बारे में। तो दीर्घकालीन यदि हम दवाइयों का सेवन लगातार करते हैं तो उस जो भी करेंगे तो अवसाद अवसादकारी, जिसको हम डिप्रेसेंट बोलेंगे, दवाइयों को तेज़ी से एडिक्शन होता है, जो कि ज़्यादा मात्रा में दवा का सेवन करते हैं और उच्चतम स्तर तक पहुंचने की कोशिश करते हैं और खुशहाली को प्राप्त करने के लिए दवाओं को को खाने के लिए मात्रा को बढ़ा देते हैं, जिससे ओवरडोज हो सकता है और कोमा में चले जाते हैं। दूसरा है, यदि डिप्रेसेंट को ज़्यादा टाइम तक लिया जाए तो अवसाद, थकान, सांस लेने में कठिनाई, यौन समस्याएं और नींद की समस्या हो जाती है। दवा पर निर्भरता बढ़ने के साथ यदि उपभोक्ता को और ज़्यादा प्राप्त प्राप्त नहीं होता तो इच्छाएं, चिंता और आतंक जैसी समस्याएं भी होती हैं। यदि हम अनुबंध लक्षणों में नींद देखें तो इसमें नींद अच्छे से नहीं आती, कमजोरी महसूस होती है और उल्टी मितली जैसे जो साइड इफ़ेक्ट हैं शामिल हैं। नियमित और उच्च मात्रा के उपयोक्ताओं के लिए उत्तेजना, उच्च शारीरिक तापमान, विक्षेप, भ्रम, मुस्तैदी, भूल भुलैया हो सकती है। अधिकांश दवाओं से वापसी के विपरीत अवसादकारी से वापसी जीवन घातक हो सकता है। ये दवाएं उच्च रक्त शर्करा, मधुमेह, वजन वृद्धि के जोखिम को बढ़ा सकती हैं। और यूएस यूएसए टुडे द्वारा आयोजित एक अध्ययन में चार वर्षीय अवधि के आधार पर खाद्य और औषधि प्रशासन डेटा के आधार पर एंटीसाइकोटिक्स के द्वारा 45 मौतों की पुष्टि भी की गई है, जिसमें हृदय समस्याएं, चोकिंग, जिगर की बिगड़त और आत्महत्या शामिल हैं। तो इसलिए यदि आप एंटी डिप्रेसेंट या डिप्रेसेंट ड्रग्स का यूज़ करते हैं तो कृपया ना करें।
यदि आप भी किसी तरह की बीमारी या रोग और दवाओं के एडवर्स इफेक्ट से ग्रसित हैं तो अनुसंधान एवं प्रमाणिक स्वास्थ्य प्रत्यावर्ती कार्यक्रम को हमारे HIIMS_Virtual OPD के माध्यम से निन्यानवे बीमारियों में ओपीडी रजिस्ट्रेशन कर परामर्श ले सकते हैं।
Telegram, Instagram और WhatsApp चैनल्स को फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे औषधि जागरूक समाज एवं स्वस्थ भारत मिशन में सहायता कर सकते हैं। यदि आप स्वास्थ्य संबंधी आर्टिकल ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो कृपया हमारे HIMS V O P D blog spot को फॉलो कर सकते हैं, जिसमें आपको नए नए आर्टिकल्स आपके मेल के द्वारा मिल जाएंगे। Thank you.